Hello friends, welcome back to my channel दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो अगर आपके पास printer का ये error आ रहा है तो आप easily इस error को कैसे remove कर सकते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ तो बहुत simple है आप इस step को follow कीजिए सबसे पहले दोस्तो आपको जो है windows की setting में जाना है statement उपर किलिक कीजिए, setting उपर किलिक कीजिए windows की setting open हो जाएगी उसके बाद आपको scroll करना है फिर आपको जो है यहाँ पर troubleshoot के उपर किलिक कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर other troubleshooter के ओपर किलिक कर देना है फिर आपको यहाँ पर find out करना है printer तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिर आपको यहाँ पर run के ओपर किलिक कर देना है उसके बाद आप यहाँ पर यह process complete होने तक आप थोड़ा सा wait कीजिए तो guys जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं process complete हो गया है उसके बाद आपको इस setting को close कर देना है फिर आपको जो है windows के search bar में type करना है services उसके बाद आप जो है इसको यहाँ पर click करकर open कीजिए और आपको यहाँ पर find out करना है print spoiler उसके बाद आपको इसको select करकर right click करना है फिर आपको यहाँ पर property पर click कर देना है उसके बाद आप यहाँ पर startup type में इसको automatic select कीजिए फिर आपको यहाँ पर apply के उपर click करकर ok कर देना है फिर आप इस setting को close कीजिए उसके बाद आपको जो है start menu के उपर right click करकर device manager open करना है यहाँ पर device manager पर किलिक कीजे यह open हो जाएगा फिर आपको यहाँ पर find out करना है printer तो आप यहाँ पर देख सकते हैं print cues आप इसको double click करकर यह option को extend कीजे उसके बाद आपको आपने PC में जितने भी printer install किये थे उसके बाद आप इसको close कीजे और एक बार से आपको select करकर right click करना है अपडेट driver पर click कर देना है और यहाँ पर browse my computer for drivers इस वाले option को select कीजे उसके बाद यहाँ पर let me pick from a list इस वाले option को आप select कीजे उसके बाद आपको आपका printer यहाँ पर show हो जाएगा फिर आप इसको select कीजे उसके बाद next के उपर click कीजे तो आपके पास यहाँ पर printer के driver install हो जाएगे उसके बाद आप इसको close कीजे all settings को आपको close कर देना है उसके बाद दोस्तों आपको run command open करना है उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से type करकर ok के उपर click कर देना है उसके बाद आपको यह text को यहाँ पर paste कर देना है यह text मैं आपको description में दे दूँगा आप वहाँ से easily copy करकर paste कर सकते हैं उसके बाद आप enter press कीजिए फिर आपको यहाँ पर windows के folder को select करकर right click करना है और यहाँ पर permission में आना है उसके बाद आप यहाँ पर अपने desktop का model number जो है select कीजिए उसके बाद आपको यहाँ पर यह full control है आपको यहाँ पर यह box में check होना चाहिए उसके बाद आप apply के उपर click करके ok कीजिए फिर आप इस setting को close कीजिए उसके बाद आप अपने PC या laptop को एक बार restart कीजिए problem solve हो जाएगी उमीद है आपको वीडियो पसंद आए तो like कर देना और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जैनल को subscribe कीजिए